जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Sarkari Job and Job पर। दोस्तों बात करते हैं जो 26-25 फरवरी की ये खबर आई है, जिसमें 26 फरवरी को 9055 नियुक्ति प्रमाण पत्र जो योगी जी द्वारा बांटे जाएंगे उसके बारे में आई जो सूचना आई हुई है, और आपकी जो भर्ती आ रही है UP पुलिस की सैंतीस हज़ार, उसके बारे में भी इसमें अपडेट दिया हुआ है। तो दोस्तों चलते हैं, पूरी जानकारी कर लेते हैं क्या सूचना आई है। और दोस्तों अगर अभी भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे सभी भर्ती से संबंधित अपडेट आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों जान लेते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, सीएम योगी आदित्यनाथ 26 फरवरी यानी आज ही को बांटेंगे 9055 नियुक्ति पत्र। यूपी पीएससी, पीसीएस और UP पुलिस के अभ्यर्थी शामिल होंगे, जिसमें उन्हें नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तो जान लेते हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा पुलिस पीएसी और अग्निशमन सेवा के 26 फरवरी को 9055 लोगों को नियुक्ति पत्र का वितरण किया जाएगा। यह कार्यक्रम इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में सुबह 10 बजे से आयोजित होगा। नियुक्ति पत्र पाने वालों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो संदेश के जरिए मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। इस मौके पर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य व ब्रजेश पाठक और वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना भी मौजूद रहेंगे। नियुक्ति पत्र पाने वालों में पुलिस भर्ती एवं बोर्ड द्वारा चयनित नागरिक पुलिस के उपनिरीक्षक, पीएसी के प्लाटून कमांडर और द्वितीय अग्निशमन अधिकारी शामिल होंगे। यानी कि जो दरोगा भर्ती थी उसके जो आपके नियुक्ति प्रमाण पत्र हैं वो आज 26 तारीख में योगी जी द्वारा बांटे जाएंगे। और आगे बात कर लेते हैं आपकी जो कांस्टेबल भर्ती है उसके बारे में सूचना दी है, उसके बारे में जान लेते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, सैंतीस हज़ार कांस्टेबल की भर्ती का ऐलान संभव है। यानी कि जो आपकी सैंतीस हज़ार जो भर्ती है वो आपकी जल्द आने वाली है और वो संभव भी होने वाली है। माना जा रहा है कि इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राज्य में बहुप्रतीक्षित सैंतीस हज़ार कांस्टेबल पद पर भर्ती का भी ऐलान कर सकेंगे सकते हैं। माना जा रहा है कि इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सॉरी ऐलान कर सकेंगे। दिसंबर में पुलिस विभाग ने रिक्तियों की संख्या बढ़ाने के संबंध में सूचना जारी की थी। कई महीनों में UP पुलिस कांस्टेबल भर्ती शुरू होने का इंतजार है। उम्मीद है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की ओर से जल्द ही इस संबंध में कोई सूचना जारी की जा सकती है। UP पुलिस की ओर से भर्ती नोटिफिकेशन जारी होने के साथ ही आवेदन प्रक्रिया शुरू हो सकती है। ऐसे में अभ्यर्थियों को सलाह है कि वे अपने दस्तावेज पहले ही तैयार रखें, जिससे कि आवेदन के वक्त कोई दिक्कत नहीं आए। तो दोस्तों, जैसा कि हम आपको पहले से बता रहे हैं कि अपने जो आवेदन है उन्हें अपने आवेदन को तैयार कर लें, क्योंकि जल्द ही ये आवेदन आपके होने वाले हैं, आपकी भर्ती होने वाली है। क्योंकि एक ये बड़ी भर्ती है जिस पर एक बड़ी बड़ी ही तैयारी के साथ इसको कराया जाएगा, जिससे कि इसमें आपका समय भी लगने वाला है और काफ़ी बड़ी वैकेंसी है, तो जिसमें काफ़ी बड़ी तैयारी इसमें सरकार को करनी होगी। तो दोस्तों, अब सभी जो भर्ती चल रही थी UP पुलिस के मध्य में वो लगभग पूरी हो चुकी हैं। ये दरोगा वाली भी आज वितरण होने के बाद नियुक्ति पत्र ये भी पूरी हो जाएगी। अब जो फोकस रहेगा वो आपका UP पुलिस कांस्टेबल भर्ती पर ही फोकस बनने वाला है, क्योंकि एक ये बड़ी भर्ती है और इसमें लाखों 28 लाख से प्लस इसमें अभ्यर्थियों को बैठने की संभावना जताई जा रही है, जिससे कि व्यवस्था को बना सकें। तो दोस्तों, ये भर्ती आपकी जल्दी आने वाली है। अगर अभी भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया हो तो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें, ताकि UP पुलिस संबंधित जो भी सूचना होगी वो आप तक अपडेट की कर दी जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद दोस्तों।